आज का हमारा टॉपिक है Draw Rectangles. आज की वीडियो में हम रेक्टेंगल ड्रॉ करना सीखेंगे। रेक्टेंगल इस तरह की शेप होती है जिसकी चार साइड्स और चार कोने होते हैं। अगर हम इसको देखें तो इसके कितने कोने हैं? वन, टू, थ्री, फोर। चार कोने हैं और एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक ये जो लाइन होती है इसे हम एक साइड कहते हैं। इसकी कितनी साइड्स हैं? एक, दो, तीन, चार। तो रेक्टेंगल के चार कोने और चार साइड्स होती हैं, इसे हम कहते हैं रेक्टेंगल। और इसके जो चार कोने होते हैं वो इस तरह से होते हैं कि इन पर राइट एंगल बनता है, यानी अगर हम यहाँ पर प्लस का निशान बनाना चाहें तो इसकी दो साइड्स बिल्कुल प्लस के निशान की तरह जुड़ी होती हैं। तो इसको हम कहते हैं राइट एंगल, यानी ये जो एंगल्स हैं इन्हें हम, ये जो कोने हैं इन्हें हम कहते हैं राइट एंगल्स। तो रेक्टेंगल के चारों कोने इसी तरह से होते हैं। इसके अलावा रेक्टेंगल में आमने सामने वाली जो साइड्स होती हैं उनकी लेंथ या लंबाई बराबर होती है और ये वाली जो साइड है इसकी लंबाई इस साइड से ज़्यादा होगी, तो इसे हम कहते हैं रेक्टेंगल। आज की वीडियो में हम देखते हैं कि हम रेक्टेंगल किस तरह से ड्रॉ करते हैं। रेक्टेंगल ड्रॉ करने के लिए हम अपने ज्योमेट्री बॉक्स से एक स्केल निकालेंगे और इस स्केल के साथ हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। हम ज़ीरो से शुरू करके सेवन या एट तक, एट तक हम लाइन ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह से, और इस लाइन के नीचे हम लिख लेते हैं एट, क्योंकि इसकी लंबाई हमने एट के बराबर रखी है। अब हमने यहाँ पर रेक्टेंगल की दूसरी साइड ड्रॉ करनी है। तो क्या हम ये साइड इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर जब हम जमा का निशान बनाएंगे तो जमा का निशान नहीं बनता। इसलिए हमें यहाँ पर इस तरह से साइड ड्रॉ करनी है कि यहाँ पर जमा का निशान बने। तो इसके लिए हम स्केल को इस तरह से रखेंगे कि यहाँ पर इस तरह का कोना बन जाए। तो स्केल की एक जो साइड है वो हम इस लाइन के बिल्कुल साथ इस तरह से जोड़ के रखेंगे और यहाँ पर हम थोड़ी सी लाइन लगाकर एक कोना बना लेंगे जो कि राइट एंगल की तरह होगा।
और ये जो साइड है ये हम कितनी रखेंगे? ये हम इस एट से कम रख सकते हैं, इसके बराबर नहीं रखेंगे। तो इसको हम रख लेते हैं फोर। तो फोर के सामने से हम इस लाइन को इस तरह से मिला लेंगे। तो ज़ीरो से लेकर फोर तक ये इसकी दूसरी साइड बन गई। इसके साथ हम लिख लेते हैं फोर, क्योंकि रेक्टेंगल में एक जो साइड होती है वो साथ वाली साइड से ज़्यादा लंबी होती है। अब हमने यहाँ पर इसकी एक और साइड बनानी है इस तरह से, तो उसके लिए भी हम पहले स्केल रखेंगे। स्केल रखकर हम इसकी ये वाली साइड रेक्टेंगल की इस साइड के साथ रखेंगे और यहाँ पर एक सीधा, यहाँ पर सीधी लाइन लगाकर हम ये कोना बना लेंगे। और ये साइड कितनी लंबी होनी चाहिए? जितनी इसके सामने वाली साइड है, यानी एट। तो हम यहाँ पर इसका एक कोना ज़ीरो के सामने रखेंगे और इस लाइन को हम रखेंगे एट तक, यहाँ तक हम ये लाइन ड्रॉ करेंगे। अब हमने इस रेक्टेंगल की चौथी लाइन ड्रॉ करनी है, तो हम दोबारा से यहाँ पर स्केल रखते हैं और इस तरह से यहाँ पर एक कोना बन जाएगा। तो यहाँ पर इस तरह से हम लाइन ड्रॉ करते हैं और इस लाइन को सामने वाली लाइन के साथ मिला देंगे। और अब हम ये भी देख लेते हैं कि ये जो हमने चौथी लाइन लगाई है, क्या ये फोर के बराबर है या नहीं। तो हम एक तरफ ज़ीरो रखेंगे और देखेंगे दूसरी जो साइड है ये बिल्कुल फोर के साथ आ रही है। इसका मतलब है कि ये रेक्टेंगल बिल्कुल ठीक ड्रा हो गई। तो रेक्टेंगल में चार साइड्स और चार कोने होते हैं और इसका जो कोना होता है इस पे राइट एंगल बनता है, या हम यहाँ पर इस तरह से जमा का निशान बना सकते हैं। इसके अलावा इसकी ये वाली जो साइड होगी ये सामने वाली साइड के बराबर और ये वाली जो साइड होगी ये सामने वाली साइड के बराबर होगी। तो इस तरह से हम एक रेक्टेंगल को ड्रॉ करते हैं। तो आज की वीडियो में हमने देखा कि हम किस तरह से रेक्टेंगल्स को ड्रॉ करते हैं।